हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है आपका कंप्यूटर अवेयरनेस की सीरीज में। मैं हूं आपका दोस्त इंस्ट्रक्टर saurabh shukla. हम लोग NIMCET 2024 की तैयारी कर रहे हैं और इसमें कंप्यूटर सीरीज देख रहे हैं, कंप्यूटर के सिलेबस। देखिए, NumberRepresentation का मतलब है इंटरनली नंबर्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। तो पहले बात करते हैं इंटीजर्स की, उसके बाद हम बात करेंगे फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन की। तो सबसे पहले इंटीजर की बात करें तो कोई भी इंटीजर नंबर को रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है बाइनरी में। हम जानते हैं सब कुछ जो स्टोर होता है वो बाइनरी में स्टोर होता है, 0 1 में स्टोर होता है। तो 0 1 का रिप्रेजेंटेशन हमको समझना है। तो दो कैटेगरी में हम इंटीजर के रिप्रेजेंटेशन को देखते हैं, एक साइंड रिप्रेजेंटेशन कहलाता है और एक अनसाइंड रिप्रेजेंटेशन कहलाता है। साइंड रिप्रेजेंटेशन का मतलब है जिसमें हम इस बात की इंफॉर्मेशन रखते हैं कि नंबर पॉजिटिव है या नेगेटिव है, और इस बात के लिए हमें एक बिट की जगह चाहिए होती है। जबकि अनसाइंड रिप्रेजेंटेशन वो है जिसमें हम नेगेटिव नंबर्स को एंटरटेन ही नहीं करते हैं। देखिए, सोचने वाली बात है, किसी नंबर को अगर आपको स्टोर करना है तो आप नंबर का तो बाइनरी कर सकते हैं। आपने प्रीवियस क्लासेस में देखा था कन्वर्जन कैसे करना है, और कन्वर्जन करने के लिए हम लोगों ने देखा था कि कई तरीके हैं, मैथमेटिकल फॉर्मूले हैं जिससे कि हम लोग कन्वर्जन कर सकते हैं। तो आप किसी डेसिमल नंबर को, यानी कोई इंटीजर है 25, इसको बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो हमें उसका मेथड मालूम है, तो हम बोलेंगे कि इसका बाइनरी हो जाएगा 110001। अब लेकिन माइनस ट्वेंटी फाइव है और इसको बाइनरी में रिप्रेजेंट करना है तो फिर कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। चलिए 25 को तो आपने रिप्रेजेंट कर दिया, उसमें तो मैथमेटिकली हमने फॉर्मूला लगा लिया और हमारा रिजल्ट 11001 आ गया। लेकिन ये जो माइनस साइन लगा है इसका क्या करें, माइनस को कैसे स्टोर करें, इसके लिए आपको एक एक्स्ट्रा बिट लेकर चलनी पड़ती है। अब ये सारी बातें अभी हम लोग समझने जा रहे हैं और साइंड रिप्रेजेंटेशन में इस माइनस साइन की इंफॉर्मेशन भी रखनी है, अनसाइंड में हमें इसकी इंफॉर्मेशन नहीं रखनी है, हमें मानना ही नहीं है कि नेगेटिव नंबर है। तो साइंड में जो रेंज हो जाती है, कितने नंबर्स हम स्टोर कर सकते हैं, डिपेंड्स कि आपके पास कितनी जगह है। सपोज करिए कि आपके पास n bits की जगह है, n bits मतलब n01 आप स्टोर कर सकते हैं यहाँ पर, तो n bits की जगह। अब n की वैल्यू अगर आप 8 मान लीजिए तो आपके पास 1 बाइट का एक मेमोरी ब्लॉक है जिसके अंदर आपको नंबर रखना है। या n की वैल्यू हो सकती है 16 हो तो 16 बिट्स यानी 2 बाइट्स का मेमोरी ब्लॉक है जिसमें कि हमें नंबर रखना है। अब जो भी है n की वैल्यू, ये है फॉर्मूला रेंज का। आपको रेंज पूछी जा सकती है, देखिए ध्यान दीजिए किस तरह के सवाल आते हैं। सवाल बहुत सिंपल आते हैं, आपसे रेंज पूछी जा सकती है। वो पूछा जा सकता है कि वन बाइट का अगर मेमोरी स्पेस है तो इसमें साइंड इंटीजर को रिप्रेजेंट करेंगे तो उसकी पॉसिबल रेंज क्या होगी। तो उसकी रेंज इस फॉर्मूले से निकाल लीजिए। एन की वैल्यू क्योंकि एट है तो आप यहाँ एट रख दीजिए, तो टू पावर एट माइनस वन है और नेगेटिव भी लगा हुआ है तो टू पावर सेवन हो गया, two power seven is one twenty eight, तो ये हो जाएगा माइनस वन ट्वेंटी एट से लेकर, और ये two power eight minus one यानी two power seven that is one twenty eight minus one that is one twenty seven. तो ये है रेंज अगर वन बाइट में यानी एट बिट्स में आप साइंड इंटीजर को कर रहे हैं रिप्रेजेंट। तो ये फॉर्मूला आपको याद रखना है। इसी तरीके से अनसाइंड इंटीजर को अगर आप रिप्रेजेंट कर रहे हैं तो कैसे करेंगे। अनसाइंड इंटीजर में नेगेटिव वैल्यू तो रहती ही नहीं, तो उसकी रेंज हो जाती है जीरो से लेके two power n minus one. तो जैसे मान लीजिए कि अगेन वन बाइट ले लेते हैं, तो वन बाइट में अनसाइंड रिप्रेजेंटेशन अगर कर रहे हैं तो क्या रेंज ऑफ नंबर्स आप स्टोर कर सकते हैं। तो जीरो से लेकर, अब देखिए एट बिट्स हैं तो two power eight minus one, तो two power eight is two fifty six, two fifty six minus one is two fifty five, तो ये जीरो से लेकर टू फिफ्टी फाइव तक आप इसमें रिप्रेजेंट कर सकते हैं अनसाइंड रिप्रेजेंटेशन में, और साइंड रिप्रेजेंटेशन में माइनस वन ट्वेंटी एट से लेकर प्लस वन ट्वेंटी सेवन। अब ये एन की वैल्यू अगर मैं चेंज कर दूं तो वैल्यूज चेंज हो जाएंगे। तो n is number of bits. Two power n distinct patterns can be represented using n bits. Obvious सी बात है, अगर मैं आपको एक सिंपल सी बात बोलूं कि हमारे पास n की वैल्यू थ्री है तो हमारे पास थ्री बिट्स रखने की जगह है। अब थ्री बिट्स में आप कितने रिप्रेजेंटेशन कर सकते हो? तो पहले वाले सेल में आप या तो ज़ीरो रखोगे या वन रखोगे, आपके पास दो ऑप्शन है। दूसरे वाले सेल में आपके पास अगेन दो ऑप्शन है, ज़ीरो या वन, ठीक है। फिर तीसरे वाले सेल में भी आप ज़ीरो या वन रख सकते हो, तो टोटल हो जाएंगे एट पैटर्न्स। अब ये एट पैटर्न्स कौन कौन से हैं, तो हम बोलते हैं ज़ीरो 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 रख सकते हैं, ज़ीरो ज़ीरो वन रख सकते हैं, zero one zero, zero one one, one double zero, या फिर one zero one, one one zero, one one one. कितने हो गए? फाइव ही हो गए, थ्री ही हो गए, तो एट पैटर्न्स बन रहे हैं। तो यही बात हो रही है कि two power n distinct patterns बन सकते हैं अगर हमारे पास एन बिट्स हैं तो। अब चलिए एक छोटा सा सवाल है जो आप कर सकते हैं, चाहे तो स्क्रीन को पॉज कर लीजिए और उसके बाद फिर आप इसका आंसर दे दीजिए, फिर वीडियो को रिज्यूम करिएगा। सिंपल सवाल है, how many minimum number of bits are required to represent 16 distinct numbers. 16 अलग अलग नंबर्स है, मतलब 16 अलग अलग पैटर्न्स हैं।
ठीक है, जैसे अभी मैंने आपको बताया ये एक पैटर्न हो गया, ये दूसरा पैटर्न हो गया, ये तीसरा पैटर्न हो गया, ऐसे 16 पैटर्न्स है, डिस्टिंक्ट पैटर्न। अब तीन बिट में तो आप आठ से ज़्यादा पैटर्न नहीं बना सकते। यस, अगर हमारे पास n की वैल्यू थ्री है तो हम एट से ज़्यादा पैटर्न्स नहीं बना सकते। और अगर अगर हमारे पास n की वैल्यू फोर है तो हम सिक्सटीन पैटर्न्स बना सकते हैं, क्योंकि टू की पावर क्या हो जाएगी, फोर। तो टू की पावर n, अभी हमने यही समझा, टू की पावर n डिस्टिंक्ट पैटर्न्स बना सकते हैं n बिट से। तो यही सवाल अगर आ जाए एग्जाम में तो आप इसका आंसर कैसे दे सकते हो, how many minimum number of bits are required. भाई देखिए तीन बिट्स में काम नहीं हो रहा, तीन बिट में आप आठ ही पैटर्न बना पाओगे, चार बिट में आप सोलह पैटर्न बना पाओगे। अब पांच बिट अगर होंगी, पांच बिट होंगी तो टू पावर फाइव यानी थर्टी टू पैटर्न्स आप बना सकते हो, तो सोलह तो बना ही सकते हो। लेकिन आपसे बोला है मिनिमम नंबर ऑफ बिट्स, कितनी कम से कम बिट्स में हमारा काम चल जाएगा कि हम सोलह डिफरेंट पैटर्न्स बना सकें। इसमें भी हम सोलह पैटर्न बना, इसमें तो थर्टी टू पैटर्न बना सकते हैं, लेकिन सोलह तो फिर बन ही सकता है ना। तो n की वैल्यू फाइव होगी तो भी सोलह पैटर्न बन जाएंगे, n की वैल्यू सिक्स होगी तो भी सोलह पैटर्न तो बन ही जाएंगे और ज़्यादा बन जाएंगे। लेकिन कम से कम कितने, तो n की वैल्यू फोर कम से कम तो चाहिए सोलह पैटर्न्स बनाने के लिए। इसी तरह का एक और सवाल आपके सामने, चाहे तो वीडियो को पॉज करके एक बार इसको भी सॉल्व करके देख लीजिए और फिर मैं आपको इसका सोल्यूशन बताता हूं। तो यहां लिखा है how many minimum number of bits, same तरह का सवाल है, required to represent 38 distinct numbers. अब देखिए 38 डिस्टिंक्ट पैटर्न्स आपको बनाने, तो आप कहते हैं कि अगर टू पावर फाइव करते हैं तो 32 आ जाता है। इसका मतलब यह है कि अगर मैं फाइव बिट्स लूंगा तो मैं 32 पैटर्न से ज़्यादा नहीं बना पाऊंगा, पर मुझे चाहिए 38, तो फाइव से तो ज़्यादा बिट्स चाहिए, ये कंफर्म हो चुका है। अगर मैं सिक्स बिट्स लेता हूं तो इसमें मैं कितने पैटर्न्स बना सकता हूं, two power six that is sixty four patterns बना सकता हूं, तो थर्टी एट तो बना ही सकता हूं ना उसके अंदर। पाँच से काम नहीं चलेगा, पाँच से तो थर्टी टू से ज़्यादा पैटर्न नहीं बनेंगे, मुझे थर्टी एट पैटर्न्स बनाने हैं तो मुझे सिक्स चाहिए minimum, minimum number of bits. तो इसका आंसर हमारा क्या हो गया, six. Two power six is sixty four, तो इसमें थर्टी एट तो आ ही जाएगा। तो हम कैसे कह सकते हैं कि अगर आप बोल रहे हो कि आ, कितने डिस्टिंक्ट नंबर्स होने चाहिए, x डिस्टिंक्ट नंबर्स होने चाहिए, तो हम कहेंगे कि ये x की जो वैल्यू है ना, x की वैल्यू है ये होनी चाहिए टू पावर एन से आ, छोटी या बराबर, ठीक है, ऐसा बोल सकते हैं। आ, जैसे टू पावर सिक्स है तो टू पावर सिक्स से कम भी है तो चलेगा, और ये two power n minus one से बड़ा है, ठीक है।
तो ये x की वैल्यू हमारे पास दी है 38। इस फॉर्मूले को आप समझ लो, इसमें हमें 38 बोला, अब 38 नहीं बोला होता, कुछ और बोला होता। सपोज करो बोला है 57, 57 बोला है, अगर x की वैल्यू 57 है तो n की ऐसी वैल्यू देखो जिसमें 2 पावर n minus one से ये बड़ा रहे लेकिन 2 पावर n से छोटा या बराबर रहे, ऐसी n की वैल्यू देखना है आपको। अगर n की वैल्यू मैं रख देता हूँ 5 तो ये 2 पावर 4 हो जाता है, 2 पावर 4 इज 16, तो 16 से तो बड़ा है, ठीक है। लेकिन अगर यहाँ n की वैल्यू 4 रखोगे तो यहाँ भी रखना पड़ेगी, तो 2 पावर 4 16 है। 2 पावर 5, अगर यहाँ 5 रखते हो तो यहाँ पे भी 5 रखना पड़ेगा, तो ये 32 हो जाएगा और ये 16 हो जाएगा, तो नहीं इसके बीच में थोड़ी आ रहा है। तो फिर हम n की और बड़ी वैल्यू रख के देखेंगे, तो n की वैल्यू मैंने रख दी यहाँ पे 6, तो यहाँ पर ये n minus one हो जाएगा 5, तो 2 पावर 5 इज 32 और 2 पावर 6 इज 64, तो यस इसके बीच में आ रहा है ना, तो इसका मतलब n की वैल्यू 6 आंसर होगा इसके लिए भी। तो आप इस फॉर्मूले से भी आंसर निकाल सकते हो। चलिए एक और सवाल हम लोग करते हैं, how many distinct number you can represent using n bits. तो कितने डिफरेंट पैटर्न्स आप बना सकते हैं। तो अगर n की वैल्यू 1 है तो 2 पावर n है ना, 2 पावर n हमको निकालना है। 2 power n is 2 power 1 is 2, और अगर दो बिट्स है हमारे पास तो हम उसमें 4 पैटर्न्स बना सकते हैं, 2 पावर 2, 2 पावर 3, है ना, ये सिर्फ 2 की पावर से तो चलेगा। 16 है, 32 है, 64 है, 128 है, 256 है एंड सो ऑन। चलिए अब हम बात करते हैं साइंड इंटीजर्स को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। देखो मैं आपको तीन मेथड्स बताऊंगा साइंड इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, क्योंकि इस पर बेस सवाल आ चुके हैं, इसलिए इन मेथड्स की चर्चा करना ज़रूरी है। अदरवाइज एक ही मेथड है जो एक्चुअल में कंप्यूटर्स में यूज़ होता है, जो हम मैं इसमें तीन में से तीसरा वाला बताऊंगा ना वो। लेकिन पहला मेथड है signed magnitude representation. Signed magnitude representation में क्या होता है, आपकी रेंज हो जाती है ये, जैसे मान लीजिए आपके पास n की वैल्यू है 8, तो ये हो जाएगा 2 की पावर 8 माइनस 1 यानी 7 माइनस 1, ये नेगेटिव में 2, 2 power 7 minus 1, which means two power seven कितना होता है, 2 पावर 7 इज 128, 128 माइनस 1 करेंगे तो 127 हो जाएगा, माइनस में 127 से लेके प्लस में 127, क्लियर, 128 माइनस 1 करेंगे 127 आएगा, तो माइनस 127 से लेके प्लस 127 इसकी रेंज होगी। आपसे रेंज पूछा जा सकता है, इसलिए ध्यान रखिएगा। साइंड मैग्नीट्यूड में ये फॉर्मूला है रेंज के लिए, सेम ही वैल्यू है, बस ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, साइंड मैग्नीट्यूड में जितने भी बिट्स हैं, जैसे n bits हैं, n bits हैं, तो इस तरीके से मैंने बना लिया एन बिट्स। तो इसमें जो सबसे आखिरी वाली बिट होती है ना, उसको बोलते हैं लीस्ट सिग्निफिकेंट बिट। क्या बोलते हैं? Least significant bit. और जो लेफ्ट मोस्ट वाली बिट होती है इसको बोलते हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट। अब ये मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट की वैल्यू ज़ीरो है तो नंबर को पॉजिटिव माना जाएगा और वन है तो नंबर को नेगेटिव माना जाएगा। इसका मतलब नंबर एक्चुअल में इतनी जगह पर ही हो रहा है स्टोर, क्योंकि जो मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट है वो एक स्पेशल पर्पस से यूज हो रही है साइन रखने के लिए। मैं साइंड रिप्रेजेंटेशन की बात कर रहा हूँ, अनसाइंड में तो हम कोई साइन रखते ही नहीं है तो वहाँ वो दिक्कत आती ही नहीं है। लेकिन साइन, क्योंकि भाई पॉजिटिव नेगेटिव नंबर दोनों तरह के नंबर्स को हमें हैंडल तो करना ही पड़ता है ना प्रोग्राम्स में, तो बिल्कुल ज़रूरी है हमें साइंड रिप्रेजेंटेशन आना चाहिए। तो पहली वाली बिट डेडिकेटेड है साइंड के लिए। अब देखिए ये साइंड मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन में अगर हम समझें थोड़ा सा आ, कि ये रेंज क्यों आई, तो उसको भी हम थोड़ा समझ सकते हैं। आ, पहले मैं थोड़ा सा इस, इसको करके बताता हूँ। चलिए इसको हम करते हैं एन की कुछ वैल्यू लेकर। सपोज करिए एन की वैल्यू हमारे पास है एट, दैट मीन्स एट बिट्स हमारे पास हैं, राइट, एट बिट्स हैं। थोड़ा बड़ा एग्जांपल ले लिया क्या मैंने, छोटा एग्जांपल लूँ? छोटा एग्जांपल अगर मैं लूँगा तो एन की वैल्यू मैं मुझे लेनी पड़ेगी फोर। चलो एक छोटा एग्जांपल ले लेते हैं, एन की वैल्यू फोर है, यानी कि हमारे पास कितनी जगह है, फोर बिट्स की जगह। फोर बिट्स में से जो पहली वाली बिट है उसको तो आप साइन बिट बोल सकते हो, वहां पे तो पॉजिटिव नेगेटिव की इंफॉर्मेशन रखी जा रही है, तो या तो यहाँ जीरो होगा या वन होगा। जीरो होगा तो पॉजिटिव होगा नंबर, वन होगा तो नेगेटिव नंबर होगा। तो इस तरीके से यहाँ पे रखा जा रहा है। और बाकी बचे हुए नंबर जो एक्चुअल में ये तीन बिट्स हैं, इसमें हम वो नंबर को स्टोर कर रहे हैं। अब इन तीन में जो नंबर स्टोर हो सकता है वो क्या हो सकता है, तो आप सोचो साइन बिट को मैंने रखा और बाकी के तीन बिट्स हमारे नंबर को रखने के लिए यूज हो रहे हैं। तो साइन बिट अगर ज़ीरो है मतलब नंबर पॉजिटिव है, तो तीनों बिट ज़ीरो अगर हो जाते हैं तो ये एक्चुअल में ज़ीरो को रिप्रेजेंट कर रहा है। देन देन हमारे पास वन है, ज़ीरो नहीं, साइन बिट तो अभी भी ज़ीरो ही रखता हूँ मैं, साइन बिट ज़ीरो ही रख रहा हूँ मैं, मतलब पॉजिटिव नंबर है। Zero zero one, zero one zero, zero one one, तो ये ये नंबर क्या है, वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये वन ज़ीरो ज़ीरो है तो ये फोर हो गया, ये one zero one, one one zero, one one one, तो ये हो गया फाइव, ये हो गया सिक्स, ये हो गया सेवन। तो ज़ीरो से सेवन तक ये नंबर्स को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। ये पहली बिट तो ज़ीरो ही रहेगी, बाकी की तीन बिट मैंने समझा दी। लेकिन आप देखो साइन बिट नेगेटिव भी तो हो सकता है ना, मतलब ये वन भी तो हो सकता है ना, वन भी हो सकता है। तो देखिए अगर ये वन है तो भी तो यहाँ ज़ीरो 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 हो सकता है, तो भी तो ये आठ पैटर्न्स बनेंगे ना यहाँ पे, ज़ीरो वन ज़ीरो।
Sorry zero zero one, zero zero one, zero one zero, zero one one, one double zero, one zero one, one one zero, one one one. ये हो गए हमारे पास सारे पैटर्न्स। लेकिन पहली बिट क्या है? पहली बिट वन है, यानी साइन बिट इसकी वन है, तो नंबर कैसा है? नेगेटिव है। तो ये जो नंबर बन रहे हैं ये क्या है? ये माइनस सेवन है ना, this is minus six, this is minus five. Wait a minute, zero के दो रिप्रेजेंटेशन है, इसको हम इधर भी जीरो है इधर भी जीरो है, पर इससे हम साइन बिट वन होने के कारण इसको बोल रहे हैं माइनस जीरो और इसको बोल रहे हैं plus zero. Now this is the issue, issue with the sign magnitude representation. यहां पर वही चीज n की वैल्यू थ्री के लिए करके बताया जो मैंने अभी आपको समझाया, n की वैल्यू फोर के लिए। n की वैल्यू अगर थ्री होगी तो पहली वाली बिट क्या होगी? मोस्ट सिग्निफिकेंट बिट, ये साइन बिट होगी। बाकी बचे हुए हमको तीन देखने होंगे। तो आप समझो यहां पर कि अगर नंबर पॉजिटिव है तो साइन बिट तो जीरो होने वाली है, यस, और थ्री को रिप्रेजेंट करेंगे वन वन से, टू को रिप्रेजेंट करेंगे वन जीरो से, जीरो वन जीरो जीरो, और नेगेटिव नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के लिए साइन बिट हो जाएगी वन, तो ये zero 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 one one zero one one. तो इसमें इशू बस यही आता है कि जीरो के दो रिप्रेजेंटेशन है जिसके कारण कैलकुलेशंस में भी दिक्कत आती है, इसीलिए हम इस रिप्रेजेंटेशन को एक्चुअल में यूज करते नहीं है। तो ये हो गया साइंड मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन। नाम याद रखिएगा, सवाल में इसी तरीके से लिखा आएगा साइंड मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन, तो आप समझ जाएंगे आपसे किसकी बात हो रही है। दूसरा मेथड, मैंने आप बोल, आपको बोला था साइंड इंटीजर्स को रिप्रेजेंट करने के तीन तरीके हैं, उसमें से दूसरा मेथड अब मैं बता रहा हूं, वो है वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन। एक होता है साइंड मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंटेशन, दूसरा होता है वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन, तीसरा होता है टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, अब ये वाला पढ़ रहे हैं, वंस कॉम्प्लीमेंट टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होता है आपने नहीं देखा है तो मेरे प्रीवियस वीडियो को देखो, प्लेलिस्ट का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उसमें जाके देखिए। पिछला वीडियो जो मैंने बनाया था उसमें मैंने बताया वंस कॉम्प्लीमेंट टूस कॉम्प्लीमेंट क्या होते हैं। तो ये पूरी सीरीज है, शुरुआत से पूरा सिलेबस आप कवर करते आइए तो बढ़िया रहेगा, क्योंकि पिछली क्लासेस में जो मैंने पढ़ाया है उसका नॉलेज यहाँ लग रहा है, जैसे वंस कॉम्प्लीमेंट टूस कॉम्प्लीमेंट। अब देखिए वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन का क्या मतलब है? रेंज वही होती है जो साइंड मैग्नीट्यूड में थी, ठीक है। यहां पर भी आपको वो जीरो वाली प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो negative numbers are stored as ones complement of binary. देखो जैसे अगर n की वैल्यू फोर दी है, चार बिट है, तो ये चार बिट में पहली बिट तो साइन बिट रहेगी, जैसे साइंड मैग्नीट्यूड में हमने करा था बिल्कुल वैसा ही। ये बिट तो प्लस माइनस स्टोर करने के लिए जीरो रखा है, इसका मतलब नंबर पॉजिटिव है, वन रखा है मतलब नंबर नेगेटिव है। तो बचे हुए तीन बिट ही हम नंबर को स्टोर करने में यूज कर पा रहे हैं, ठीक है। अगर n की वैल्यू फोर है तो एक इसमें चला गया, बचे तीन। अब इन तीन को मुझे रिप्रेजेंट करना, इन तीन से मैं नंबर को रिप्रेजेंट कर रहा हूं, तो यहां पर पॉजिटिव नंबर तो ठीक है, सीधे सीधे आप रख सकते हो, लेकिन हमको क्या करना है, नेगेटिव नंबर को भी स्टोर करना है, और नेगेटिव नंबर को हम स्टोर करेंगे वंस कॉम्प्लीमेंट करके। Negative numbers are stored as ones complement. Positive number में कोई टेंशन नहीं है। जैसे ये पॉजिटिव नंबर है seven six five four three two one zero, तो जीरो को रिप्रेजेंट करेंगे तो तीन जीरो आ जाएंगे। ये तो जीरो फिक्स मान लो, इसमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये तो जीरो है। इन तीन बिट्स की मैं बात कर रहा हूं, तीनों जीरो है मतलब जीरो, जीरो जीरो वन मतलब वन, जीरो वन जीरो यानी टू, जीरो डबल वन यानी three, one zero zero four, one zero one five, one one zero six, triple one seven. ये तीनों वन होंगे तो क्या हो जाएगा, ये सेवन हो जाएगा, ठीक है। पहली बिट तो जीरो है तो नंबर पॉजिटिव है, लेकिन अगर पहली बिट नेगेटिव है तो यहां पे नंबर कैसे स्टोर करोगे? सेवन को ऐसे स्टोर नहीं कर दोगे कि तीनों वन कर दिए, आपने बोला कि ये सेवन है। नहीं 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 नहीं, आपको क्या करना है, अगर नेगेटिव नंबर को स्टोर करना है, जैसे ये है नेगेटिव नंबर, जैसे आपको जैसे आपको माइनस सेवन को स्टोर करना है तो माइनस साइन के लिए तो आप यहाँ पे वन लगा दीजिए, ठीक है, ये फिक्स हो गया। लेकिन सेवन को, माइनस सेवन में सेवन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे? सेवन का बाइनरी निकालिए, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। सेवन का बाइनरी होता है ट्रिपल वन, और इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकाल, सॉरी वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन पढ़ रहे हैं ना, तो इसका वंस कॉम्प्लीमेंट निकालेंगे तो ट्रिपल वन का वंस कॉम्प्लीमेंट निकालिए। वंस कॉम्प्लीमेंट में क्या करते हैं हम, हर एक डिजिट को वन से सब्ट्रैक्ट कर देते हैं, मतलब वन में से हर एक डिजिट सब्ट्रैक्ट होगी, तो वन में से वन गया जीरो। आप इसको ऐसे भी याद रख सकते हैं कि वन जीरो बन जाएगा, जीरो वन बन जाएगा, ये ईजी है ना याद रखने में। तो तीनों जीरो हो गए, तीनों वन थे तो तीनों जीरो हो गए। ऐसी माइनस सिक्स को अगर रिप्रेजेंट करना है तो कैसे रिप्रेजेंट करोगे? देखो सिक्स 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 है, सॉरी माइनस सिक्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, सिक्स का क्या है वन वन जीरो है, तो वन वन जीरो का आप वंस कॉम्प्लीमेंट लो तो ये हो जाएगा जीरो जीरो वन। तो माइनस सिक्स को आप रिप्रेजेंट कैसे करोगे, ये रहा जीरो जीरो वन और साइन बिट है वन क्योंकि नेगेटिव नंबर है, तो इस इससे पता चल गया कि नंबर नेगेटिव है, पर ये वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है, यानी कि सिक्स का वंस कॉम्प्लीमेंट ले लिया, सिक्स के बाइनरी का वंस कॉम्प्लीमेंट ले लिया। तो अब आप समझ गए होंगे माइनस फाइव को ऐसे रिप्रेजेंट करना है, मतलब फाइव का बाइनरी वन ज़ीरो वन होता है, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट ज़ीरो वन ज़ीरो होता है, तो यहाँ स्टोर होगा वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। ऐसे ही हर नंबर का आप वंस कॉम्प्लीमेंट करके रिप्रेजेंटेशन यहाँ कर सकते हो। अब लेकिन माइनस ज़ीरो है तो देखिए ज़ीरो का बाइनरी होता है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, इसका वंस कॉम्प्लीमेंट ले लेंगे तो ट्रिपल वन हो जाएगा। तो अगर यहाँ पर लिखा है वन तो मतलब नंबर नेगेटिव है, और यहाँ तीनों वन आ चुके हैं तो आपने वंस कॉम्प्लीमेंट लिया हुआ है, तो ये एक्चुअल में रिप्रेजेंट कर रहा है माइनस ज़ीरो को। अगेन यहाँ पे प्लस ज़ीरो अलग है और माइनस ज़ीरो अलग है, दो तरीके के ज़ीरो वाले रिप्रेजेंटेशन है, और यही दिक्कत देता है कैलकुलेशन में इन नंबर्स को यूज़ करने में, इसीलिए हम इन रिप्रेजेंटेशन को नॉर्मली यूज़ नहीं करते हैं। बट हाँ, this is one of the solution. भाई करना तो पड़ेगा, नेगेटिव नंबर को किसी तरीके से तो रिप्रेजेंट करना है। तो आपने सोचा कि यहाँ पर हम ज़ीरो वन कर लेंगे तो वो पॉजिटिव नेगेटिव तो स्टोर हो जाएगा, बट बचा हुआ नंबर कैसे स्टोर करेंगे वो एक इशू आ रहा था। तो हमने साइंड मैग्नीट्यूड भी देखा, हमने वंस कॉम्प्लीमेंट करके भी देखा, अब हम देखेंगे टूस कॉम्प्लीमेंट वाला। लेकिन उससे पहले उससे पहले देखो, राइट एक सवाल कर रहे हैं, write ones complement representation of minus eighteen in eight bits. आपको बोला जा रहा है एट बिट्स में आपको माइनस एटीन का वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन बताना है। अब देखो सीधी सी बात समझो आप, ये सवाल आ सकता है आपको एग्जाम में, आपको माइनस एटीन का वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन बताना है एट बिट्स में। एट बिट्स में से पहली बिट अलग कर दो, बाकी की सेवन बिट्स अलग कर दो, ठीक है। कितने हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, एक और होगा सात। तो ये आपके पास सेवन बिट्स और ये वन बिट है, तो ये माइनस एटीन है, इसका मतलब ये तो कंफर्म है कि यहाँ पर वन आने वाला है। अब ये एटीन को कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, तो आपको करना ये है कि एटीन का सबसे पहले तो बाइनरी कर दो। एटीन का बाइनरी कैसे करोगे आप, एटीन का बाइनरी कर रहे हैं आपको, और वो भी कैसे करना है, सेवन बिट्स में आप कर देना एटीन का बाइनरी। तो सेवन बिट्स हैं, सेवन बिट्स हैं मतलब आपको सिक्सटी फोर तो नहीं चाहिए, है ना, सिक्सटी फोर तो नहीं चाहिए, फिर थर्टी टू भी नहीं चाहिए, थर्टी टू के बाद सिक्सटीन, हाँ सिक्सटीन चाहिए, और सिक्सटीन के बाद टू भी चाहिए ना, सिक्सटीन के बाद एट नहीं चाहिए, फोर नहीं चाहिए, टू चाहिए, टू चाहिए मतलब ये वन ले लो, और वन नहीं चाहिए। अभी देखो ये सेवन बिट्स में मैंने लिख दिया, चार और तीन सात, ये एटीन का रिप्रेजेंटेशन है, ये एटीन का बाइनरी है। अब इसका मुझे निकालना पड़ेगा वंस कॉम्प्लीमेंट। वंस कॉम्प्लीमेंट निकालूंगा तो ये हो जाएगा one one zero one one zero one. अब इसमें आपसे मिस्टेक क्या हो सकती है, आप एटीन का बाइनरी शायद सिर्फ इतना लिखो, आपने अगर केवल इतना लिखा ना तो इसका वंस कॉम्प्लीमेंट करने के बाद आप बोलोगे zero one one zero one, तो ये चीज़ की लेंथ क्या हो रही है, कम हो रही है ना। आपको तो यहाँ पूरा एट बिट्स में चीज़ों को रिप्रेजेंट करना था। चलिए एक बिट आपकी चली गई साइन में, लेकिन बाकी सेवन बिट्स में रिप्रेजेंट करना है, इसलिए आप एटीन का बाइनरी सेवन बिट्स में लिखेंगे और उसके बाद उसका वंस कॉम्प्लीमेंट करेंगे, तो जो वैल्यू आएगी वो यहाँ लिखनी है। तो आपका आंसर यहाँ पर आ जाएगा one one zero one one zero one. Clear है? ये हो गया सवाल। अब आ जाते हैं टूस कॉम्प्लीमेंट पे। टूस कॉम्प्लीमेंट को समझते हैं। टूस कॉम्प्लीमेंट आपको मालूम है, किसी भी बाइनरी नंबर का वंस कॉम्प्लीमेंट लीजिए और उसमें प्लस वन कर दीजिए तो वो आ जाता है two's complement of that number. अब टूस कॉम्प्लीमेंट के बारे में एक बड़ी ही मज़ेदार बात मैं आपको बताता हूं कि आप कोई भी पॉजिटिव नंबर का बाइनरी करिए, जैसे 25 है, इसका आपने बाइनरी करा और सपोज करो वन बाइट में आप लिख रहे हो, वन बाइट में आप लिख रहे हो, ठीक है। तो वन बाइट में अगर लिखोगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो जीरो, ये कितना हो गया, one twenty eight, sixty four, thirty two, sixteen, eight, sixteen और एट कितना हो गया, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर तो ये वन, तो ट्वेंटी फाइव का ये बाइनरी हो चुका है। अब इसमें आप, आप ये समझो कि ये मैंने बोला के, ठीक है, और इसको बोल रहा हूँ बी वन, ठीक है। किसी भी नंबर का कुछ तो बाइनरी आएगा ना, तो उसको बी वन बोल दिया। अब अगर मुझसे बोलते हो कि माइनस ट्वेंटी फाइव का बाइनरी करके बताओ तो कैसे करोगे? तो सिंपल है, अगर तुम्हें माइनस ट्वेंटी फाइव का बाइनरी निकालना है, तुम साइन बिट की चिंता ही मत करो, बिल्कुल चिंता मत करो कि उसको अलग कैलकुलेट करेंगे और बाकी के बिट्स को अलग कैलकुलेट करेंगे जैसे अभी तक के एग्जाम्पल्स में कर रहे थे। नहीं नहीं नहीं, टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन ज्यादा ईजी लगता है मेरे को। इसमें आपको साइन बिट को अलग से सोच के नहीं चलना है। साइन बिट है, डेफिनेटली है, पर उसको भी नंबर में कैलकुलेशन में पार्ट दिलवाएंगे। देखो कैसे, आपको माइनस ट्वेंटी फाइव को रिप्रेजेंट करना है, ये एक नेगेटिव नंबर है, तो नेगेटिव नंबर को टूस कॉम्प्लीमेंट करके रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। क्या बोला मैंने, ध्यान से सुनिए। मैंने कहा किसी भी नेगेटिव नंबर का बाइनरी टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन में कैसे करते हैं, अगर वो नेगेटिव नंबर है तो उस न्यूमेरिक वैल्यू के बाइनरी का टूस कॉम्प्लीमेंट निकाल दीजिए, वो माइनस ट्वेंटी फाइव है। अब आप कहेंगे कि ट्वेंटी फाइव अकेले का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है, हाँ, तो ट्वेंटी फाइव का बाइनरी तो ये लिखा हुआ है, इसका टूस कॉम्प्लीमेंट निकालो। इसका टूस कॉम्प्लीमेंट कैसे निकालोगे, साइड में लिख दूं, देखो पहले वंस कॉम्प्लीमेंट निकालोगे, ये वंस कॉम्प्लीमेंट हो गया, इसमें प्लस वन कर दोगे तो ये कितना आ जाएगा, one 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 zero zero one one one. तो ये जो नंबर आया ये टूस कॉम्प्लीमेंट है, किसका, ट्वेंटी फाइव का, ट्वेंटी फाइव के बाइनरी का। तो आप इसी को लिख दीजिए, यहां पर कुछ नहीं करना है, यही लिख दीजिए आप triple one double zero one one one. This is minus twenty five. कई लोगों को हो सकता है कैच नहीं कर रहा हो, थोड़ा कंफ्यूजन हो रहा हो, कंफ्यूज हो रहे होंगे, कैच तो हो जाएगा। ये फॉर्मूला समझो कि किसी भी नेगेटिव नंबर का तुम्हें बाइनरी निकालना है तो तुम उसके पॉजिटिव का बाइनरी निकालो और उसका टूस कॉम्प्लीमेंट कर दो, ये नेगेटिव नंबर का बाइनरी आ जाएगा। तो माइनस ट्वेंटी फाइव का बाइनरी निकालना था तो तुमने ट्वेंटी फाइव का बाइनरी निकाला और उसमें टूस कॉम्प्लीमेंट कर दिया तो हमारा आंसर हो गया। मज़ेदार बात यह है कि अगर तुम इस नेगेटिव नंबर का, इस इस बाइनरी नंबर का टूस कॉम्प्लीमेंट लोगे तो वापस से तुम्हें ये वाला नंबर मिल जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ पर दोनों साइड एरो लगाए हुए हैं, यहाँ भी लगाया, यहाँ भी लगाया हुआ, ठीक है। ये प्रॉपर्टी है। टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन आपको समझ में आया। इस तरीके से नेगेटिव नंबर रिप्रेजेंट होते हैं। पॉजिटिव नंबर है अगर तो उसका तो बाइनरी सीधे सीधे करके आप रिप्रेजेंट कर दीजिए, पर अगर नेगेटिव नंबर है तो आपको उस नंबर के बाइनरी का टूस कॉम्प्लीमेंट निकालना है, that will become minus of that number. अब हम बात करते हैं, ये तो इंटीजर्स के रिप्रेजेंटेशन की बात हुई और टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन एक्चुअल में यूज होता है, बट अब हमको फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को रिप्रेजेंट करने के बारे में समझना है। जो रियल कॉन्स्टेंट्स होते हैं, रियल नंबर्स होते हैं, रियल नंबर्स मतलब जो पॉइंट वाले नंबर हैं, मैथमेटिक्स की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की बात कर रहा हूँ, कंप्यूटर की बात कर रहा हूँ। तो रियल नंबर्स का मतलब होता है ऐसे नंबर्स जिसमें डेसिमल पॉइंट आता है, अगर ऐसा है तो उसको आ, हम रियल नंबर बोलते हैं। अब रियल नंबर को रिप्रेजेंट करने का एक तरीका होता है फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन। और भी तरीके होते हैं लेकिन सिलेबस में आपको इसी के बारे में पूछा जा रहा है। तो फ्लोटिंग पॉइंट रिप्रेजेंटेशन कैसा होता है, जैसे मान लीजिए आपके पास एक नंबर है 5.625, अब इसका आप बाइनरी करते हो तो वो बाइनरी हो जाता है 101.101। अब ये वो कैलकुलेशन तो आपको आता होगा, नहीं आता है तो मैं करके बता देता हूँ। 5 का बाइनरी तो आपको सीधे सीधे मालूम है 101। अब 0.625 है, इसका बाइनरी करना है तो कैसे करोगे, 2 से मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना हो जाता है one point one point two five, ठीक है ना। अभी इसमें ये 1 आप ले लीजिए because ये इंटीजर पार्ट को हमें कलेक्ट करना होता है।
सही कर रहा हूँ ना?
फिर 0.25 लिखा है, इसमें 2 का मल्टीप्लाई करते हैं तो 0.5 आ जाता है, तो ये 0 ही आया इंटीजर पार्ट। फिर 0.5 में मल्टीप्लाई कर दीजिए 2 का तो ये 1.0 आ जाता है, तो ये 1 हो गया, और इधर तो फिर 0 बचा तो 0 में कुछ भी मल्टीप्लाई करते जाओगे 0 ही आएगा, इसलिए 101 आया। तो ये 101 को ऊपर से नीचे की तरफ ही लिखना है हमको, तो ये आ जाता है 101.101, ये बेस 2 में लिखा हुआ है। अब ये जो नंबर है इसको मुझे बाइनरी में रिप्रेजेंट करना है, इसको मुझे अगर मेमोरी ब्लॉक में स्टोर करना है तो कैसे करूंगा, क्योंकि अभी तक हमने इंटीजर को देखा तो इंटीजर में तो सीधे सीधे बाइनरी करके कर दिया आपने, यहाँ क्या दिक्कत जा रही है, इस पॉइंट को कैसे स्टोर करोगे। अच्छा ये नंबर पॉजिटिव नेगेटिव हो सकते हैं तो साइन बिट तो आपको यहाँ पर भी चाहिए, लेकिन उसके बाद इस पॉइंट को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, ये है यहाँ पर समस्या। अब इस समस्या का कुछ तो निदान हम निकालेंगे। तो देखो यहाँ पर हम इसको थोड़ा सा एक दूसरे अंदाज में लिख सकते हैं। कैसे लिख सकते हैं? जैसे 5.625 लिखा हुआ है, बेस 10 में ये नंबर है। हम क्या कर सकते हैं, इसमें इस पॉइंट को शिफ्ट कर सकते हैं इस जगह पर। तो ये शिफ्ट मैंने कर दिया तो ये हो गया 0.5625। अब ये नंबर और ये नंबर बराबर तो तभी रहेगा ना जब इसमें मैं 10 का मल्टीप्लाई कर दूंगा, क्योंकि 10 का मल्टीप्लाई करूंगा तो पॉइंट इस साइड शिफ्ट होगा। ये मैथ्स तो आती होगी, ये समझाने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर मैं इसमें 10 का मल्टीप्लाई, अगर मैं पॉइंट को लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करता हूँ तो 10 की इसमें मल्टीप्लाई होगा 10 की पावर कुछ पॉजिटिव नंबर। जितने डिजिट्स मैंने शिफ्ट करा है उतनी पावर यहाँ लगने वाली है। और अगर मैं इस पॉइंट को राइट साइड में शिफ्ट करूंगा तो पावर नेगेटिव में जाएगी, ठीक है, और लेफ्ट साइड में शिफ्ट करूंगा तो पॉजिटिव में जाएगी। जितनी शिफ्टिंग कर रहा हूं उस हिसाब से यहां पर वैल्यू आने वाली है। क्लियर है? अब ये जो मैंने फॉर्मेट में वैल्यू को लिख लिया है तो इससे क्या हो रहा है, ये फ्रैक्शन वैल्यू बन गई। अभी अभी आप देख रहे हो इस नंबर में ये फ्रैक्शन वैल्यू है, ये इंटीजर वैल्यू है, पर पॉइंट को यहाँ शिफ्ट कर देने से क्या हुआ, ये पॉइंट के पहले तो जीरो हो गया, तो इंटीजर वैल्यू तो कुछ है नहीं, लेकिन फ्रैक्शनल वैल्यू ये है। अब ये जो फ्रैक्शनल वैल्यू है इसी को हम क्या बोल रहे हैं, मेंटीसा बोलते हैं। और ये जो मल्टीप्लाई बाय 10 करते हो आप, क्योंकि इस ये बेस 10 का नंबर है इसलिए 10 की पावर में आप लिख रहे हो, और ये जो पावर लिख रहे हो इसको बोलते हैं एक्सपोनेंट। दो चीजें समझ लो, एक्सपोनेंट किसको बोलते हैं और मेंटेसा किसको बोलते हैं। अब इसी चीज को हम बाइनरी नंबर सिस्टम पे करके देखते हैं। जैसे बाइनरी नंबर सिस्टम में ये है 101.101, तो इसको जब मैं कन्वर्ट कर रहा हूं तो पॉइंट को मैंने शिफ्ट कर दिया कहां पर, लेफ्ट की साइड, 3 बिट्स आगे कर दिया है लेफ्ट साइड में। तो 3 बिट्स आगे करूंगा तो यहां पर, अरे मैंने बेस 10 लिख के रखा हुआ है, this is not base 10, this is base 2, ठीक है। अब ये बेस 2 है तो यहाँ पे बेस की पावर आएगा ना, 2 की पावर आएगा। जैसे यहाँ बेस 10 था तो 10 की पावर कर रहे थे, यहाँ पे 2 की पावर आएगा। और मैंने कहा था कि अगर लेफ्ट साइड में पॉइंट को मूव करते हो तो पावर पॉजिटिव आती है। तो अब आप देखो इसमें मैंने 3 बिट शिफ्ट किया है लेफ्ट की साइड, तो पावर हो गई है 3। इसको इस तरीके से लिखा जा सकता है। इसमें ये वाला पोर्शन जो फ्रैक्शनल पोर्शन है, this is mantissa and this power is exponent. अभी आपको दोनों चीज़ें समझ में आ रही है, मेंटिसा किसको बोलते हैं और एक्सपोनेंट किसको बोलते हैं। अब ज़रा ये समझिए कि आपको नंबर को रिप्रेजेंट करना है अगर, तो आपको कुछ साइज की एक मेमोरी ब्लॉक बोला गया है कि इतना मेमोरी साइज है आपके पास, तो उसमें जो पहली वाली बिट होगी that is most significant bit, ये वाली बिट तो साइन बिट है, मतलब इसमें आप जीरो रखते हो मतलब नंबर नेगेटिव पॉजिटिव है, और अगर वन रखते हो तो नंबर नेगेटिव है। ये बात तो जैसे अभी हमने इंटीजर्स के लिए समझी थी वैसी ही है। अब इसके बाद कुछ बिट्स यूज हो जाते हैं एक्सपोनेंट को रखने के लिए, यानी ये वाली वैल्यू इसको यहाँ रिप्रेजेंट करना है जीरो वन में, और मेंटिसा को आप रखने के लिए थोड़ी ज़्यादा बिट्स लेते हो। नॉर्मली यही होता है, एक्सपोनेंट के लिए थोड़ी कम बिट्स लेते हो, मेंटिसा के लिए थोड़ी ज़्यादा बिट्स लेते हो, और साइन बिट तो हमेशा एक ही होती है। अब देखो एक चीज़ होती है नॉर्मलाइजेशन। अब नॉर्मलाइजेशन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्योंकि अब मैं आपको बताने वाला हूं कि फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यूज़ को एक्चुअल में आप रिप्रेजेंट कैसे करते हो, एक्सपोनेंट में क्या वैल्यू आएगी, एक एग्जांपल से भी समझना है हमको, मेंटीसा में क्या आएगा, ये पूरा समझने के लिए ना हमें एक और चीज़ कॉन्सेप्ट बनाना पड़ेगा, that is normalisation. बहुत सिंपल है, आसानी से समझ जाओगे। दो ही तरह के नॉर्मलाइजेशन होते हैं, एक एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन कहलाता है और एक इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन होता है। आना आपको दोनों चाहिए, पर ज़्यादातर जो सवाल बनते हैं वो इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन पे बनते हैं। आपको अगर एग्जाम में सवाल आए और ये कंफ्यूजन हो कि एक्सप्लिसिट की बात हो रही है कि इम्प्लिसिट की बात हो रही है, मान के चलना इम्प्लिसिट की बात हो रही है। तो एक्सप्लिसिट अगर बोला जाए अलग से तो बात अलग है, वैसे ज़्यादातर सवाल इसी पर आने वाले हैं। फिर भी आप दोनों चीज़ों को समझ लें। एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन का मतलब ये होता है कि आप जो रेडिक्स पॉइंट है, ये जो पॉइंट लगा होता है, इस पॉइंट को मूव कर रहे हैं कहाँ, लेफ्ट साइड में। तो जैसे 101.101 लिखा हुआ था, इस पे पॉइंट को आप मूव कर रहे हैं कहाँ, लेफ्ट साइड में। और लेफ्ट साइड में कहाँ मूव करना है, तो इस पूरे नंबर में जो लेफ्ट मोस्ट लेफ्ट मोस्ट वन होगा, लेफ्ट मोस्ट वन कौन सा है, ये वाला, ये वाला, इसके भी लेफ्ट में हमको रखना है। ठीक है, पूरे नंबर में देखो जो लेफ्ट मोस्ट वन कौन सा है, ये वाला, तो इसके भी लेफ्ट में आपको ये पॉइंट रखना है। तो आपने ये रख दिया, देखिए पॉइंट को यहाँ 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 कहाँ मूव करा के ले गए सबसे पहले, ठीक है, और इसके कारण आपको टू की पावर थ्री करना पड़ा। तो ये आपने इस तरीके से रिप्रेजेंट किया। This is called explicit normalization. Implicit normalization क्या होता है? अच्छा आप देखो, एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में हमेशा पॉइंट के पहले जीरो रहेगा, यस, लेकिन इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में क्या होता है, पॉइंट के पहले हमेशा वन होता है। तो आपको ये देखना है कि लेफ्ट मोस्ट वन कौन सा है। इसमें भी तो आपने लेफ्ट मोस्ट वन देखा था, जी हाँ, इसमें भी आप लेफ्ट मोस्ट वन देखेंगे। बस अंतर यह है कि एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में लेफ्ट मोस्ट वन के लेफ्ट में पॉइंट पहुंचेगा, जबकि इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में लेफ्ट मोस्ट वन के राइट में पॉइंट पहुंचेगा। बस इतना ही फर्क है दोनों में। तो आप क्या कर रहे हो, इस वन के बाद पॉइंट रख रहे हो और बाकी का नंबर एज it is है, तो टू की पावर टू करना पड़ेगा, क्योंकि दो ही बिट आपने शिफ्ट किया ना, इसलिए। तो बस एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन और इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में इतना ही फर्क है और कोई फर्क नहीं है कि आप देखते तो दोनों में लेफ्ट मोस्ट वन हो, लेकिन उस लेफ्ट मोस्ट वन के लेफ्ट में पॉइंट पहुंचाया तो explicit normalization, left most one के अगर राइट में पॉइंट पहुंचाया तो इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन कहलाता है। अब आपको ये दोनों का मतलब समझ में आ गया है। अब हम इसके आगे की बात समझते हैं। एक और बड़ी इंपॉर्टेंट बात है बायसिंग। ये लोगों को बड़ा कंफ्यूज करती है, इसको भी एक बार अच्छे से समझते हैं। अब क्या होता है कि आपने कोई नंबर रिप्रेजेंट किया, रियल नंबर है, तो साइन बिट तो आपको चाहिए पॉजिटिव नेगेटिव रखने के लिए, नंबर नेगेटिव भी हो सकता है। पर ये तो सोचो कि ये जो कई बार ऐसी भी सिचुएशन आ सकती है जब एक्सपोनेंट नेगेटिव हो, हो सकता है ना, एक्सपोनेंट नेगेटिव भी तो हो सकता है भाई। अगर ऐसा होता point zero zero one zero one zero one ऐसा होता, तो अब इसमें तो आपको इस पूरे नंबर में देखो लेफ्ट मोस्ट वन कौन सा है, ये वाला है। तो इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इसके भी राइट में आपको पॉइंट लगाना पड़ेगा। तो ये क्या हो जाएगा, zero zero one point zero one zero one. तो आपने पॉइंट को क्योंकि राइट की तरफ शिफ्ट किया है तो आपको टू की पावर कितना आपने शिफ्ट किया है, एक दो तीन शिफ्ट किया है, तो माइनस थ्री करना पड़ेगा। तो कई बार नेगेटिव पावर भी आ जाती है। तो ने, अगर नेगेटिव वैल्यू है एक्सपोनेंट की तो सवाल उठता है कि इसमें फिर नेगेटिव वैल्यू कैसे स्टोर की जाएगी, क्या आपको एक और साइन बिट लेना पड़ेगा इसके लिए? ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो रहा है। तो इसके लिए एक अलग टेक्निक निकाली गई है। उन्होंने ये कहा कि ये कितने बिट का है, पहले तो आप ये देखो, जैसे मान लीजिए ये चार बिट का है, चार बिट का है तो इसमें क्या नंबर्स आ सकते हैं, माइनस एट से लेके प्लस सेवन तक आ सकते हैं। चार बिट है यानी टू पावर फोर, तो सिक्सटीन नंबर्स आ सकते हैं। ये आठ नेगेटिव नंबर्स हैं और आठ पॉजिटिव नंबर है इंक्लूडिंग जीरो, ठीक है, तो आठ आठ सोलह हो गए। तो इन नंबर्स को हमें रिप्रेजेंट करना है, पर प्रॉब्लम ये है कि ये जो नेगेटिव नंबर है ये यहाँ कैसे रिप्रेजेंट होगा। तो नेगेटिव नंबर को एक्चुअल में हम लोग स्टोर थोड़ा मैनिपुलेशन करके करते हैं। हम लोग यहाँ पे माइनस एट स्टोर करने की बजाय हम इसमें कुछ ऐसा जोड़ते हैं जिससे कि ये नेगेटिव ना रहे। जैसे मैंने एट जोड़ दिया तो ये ज़ीरो बन जाएगा, तो वही एट मैंने फिर सब में जोड़ दिया, तो देखो इसमें भी जोड़ो, इसमें भी जोड़ो, सभी में एट जोड़ दो तो एक्चुअल में नंबर सी हो जाएंगे। तो मैं अगर मुझे माइनस एट यहाँ स्टोर करना था, जैसे टू की पावर माइनस एट था, तो मुझे यहाँ पर माइनस एट स्टोर करना था, तो माइनस एट ना करके मैं ज़ीरो स्टोर करूँगा। ये ज़ीरो कैसे आया? तो इस माइनस एट में आपने प्लस एट करा है, तो ये प्लस एट को आप क्या बोलोगे, बायस वैल्यू। बायसिंग करने का मतलब ये है कि बायस वैल्यू आप निकालो। बायस वैल्यू वो होगी जो सब में जुड़ेगी, सब में जुड़ेगी, उससे जो नई रेंज आ गई ये आप एक्सपोनेंट में स्टोर करोगे। और जब कभी आपको बाइनरी में ये वैल्यू दी हो और आप इससे वापस से आ, हमारे ह्यूमन अंडरस्टैंडेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करना चाह रहे हो, तो आपको ये रिवर्स कैलकुलेशन भी करना पड़ेगा कि आप ये जो बायस वैल्यू थी ये सब्ट्रैक्ट करके वापस से ये फाइंड आउट करना पड़ेगा, तब आपको सही पावर पता चलेगी टू की क्या है। ठीक है, तो अभी ये बायस चार्ट मैंने बनाया है, लेकिन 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 क्या होता है, अभी मैं चीज़ समझाता हूँ आपको कि बायस वैल्यू कैसे निकालनी। बायस वैल्यू का एक फॉर्मूला है और वही याद कर लेना क्योंकि उसी पर बेस सवाल आएंगे और तभी सही होगा जब आप उस फॉर्मूले को हिसाब से बायस वैल्यू निकालोगे। ठीक है, तो वो मैं अभी आपको बताता हूँ, सीधे सीधे शॉर्ट ट्रिक है, कोई दिक्कत नहीं है। बायसिंग, बायसिंग में हम दो तरीके देख रहे हैं, एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन और इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन। तो मैं क्या कर सकता हूँ, जैसे एक्सप्लिसिट वाला है, हालांकि इस पर कम ध्यान देना, इम्प्लिसिट वाले पे ज़्यादा ध्यान देना, पर देख लो इसको भी। तो एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन है, मान लो आपके पास दिया हुआ है एक नंबर 0.0101, तो इसको अगर मैं एक्सप्लिसिट नॉर्मलाइजेशन करूंगा तो लेफ्ट मोस्ट वन देखूंगा कौन सा है, लेफ्ट मोस्ट वन ये है, तो इसके लेफ्ट में मुझे रखना पड़ेगा पॉइंट, तो ये हो गया 0.101। तो इसके लिए मुझे टू की पावर कितना करना पड़ रहा है, माइनस वन, क्योंकि ये पॉइंट को बस मुझे एक शिफ्ट करना पड़ रहा है, तो टू की पावर माइनस वन। तो मुझे यहाँ माइनस वन स्टोर करना है, यहाँ पे तो ये पॉजिटिव नंबर है तो ये ज़ीरो ही रहेगा, और मेंटीसा वाला पोर्शन यहाँ पर जाने वाला है। अच्छा, मेंटीसा के लिए जितनी भी बिट्स होंगी यहाँ पर, अगर तीन से ज़्यादा बिट्स हैं तो आगे ज़ीरो जोड़ देना, ठीक है, उसको पूरा फिल करने के लिए, because क्या होता है पॉइंट के बाद आगे ज़ीरो लगाते हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता नंबर में, तो मेंटीसा में ऐसे आगे जोड़ देना, तो यहाँ वन ज़ीरो वन कर देना और बाकी बची हुई बिट्स में ज़ीरो कर देना। पर यहाँ पे माइनस वन को कैसे रिप्रेजेंट करोगे, तो माइनस वन को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको बायस वैल्यू चाहिए पड़ेगी। तो आप बोलते हो कि ये फोर बिट्स का है अगर, तो फिर इसकी रेंज क्या है, वो ये माइनस एट से लेके प्लस सेवन तक है, तो सभी में आपने एट जोड़ दिया, सभी में एट जोड़ दिया तो ज़ीरो वन टू थ्री ऐसे बन गया। अब माइनस वन में भी तो आपने एट जोड़ा होगा तो इससे आपका सेवन आ गया होगा, तो इसलिए आपने बोला एक्सपोनेंट सेवन, तो आप एक्चुअल में यहाँ पे चार बिट में लिख रहे हो ज़ीरो वन वन वन, ये हो गया आपका सेवन। और मेंटीसा जो है इसको आप रख रहे हो वन ज़ीरो वन और फिर आगे जितने भी ज़ीरो हैं, तो मान लो ये छः बिट थे और ये चार बिट थे, छः और चार दस और एक ग्यारह, मतलब कुछ भी हो सकता है। ये पाँच अगर थे तो वन ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो कर लो, और ये यहाँ पे ज़ीरो ट्रिपल वन कर लो और ये ज़ीरो कर लो, तो ये दस बिट में अगर मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ बाय चांस तो इस तरीके से रिप्रेजेंट होगा। तो ये मेंटीसा हो गया और ये आपका एक्सपोनेंट हो गया। अब इसी तरीके से अगर इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन कर रहे होते तो ये नंबर है हमारे पास, इम्प्लिसिट नॉर्मलाइजेशन में क्या करना पड़ेगा, लेफ्ट मोस्ट वन देखो आप, लेफ्ट मोस्ट वन के राइट साइड में पॉइंट पहुंचेगा, तो मुझे ये पॉइंट को दो बार शिफ्ट करना पड़ा, इसलिए टू की पावर टू ले लिए, तो ये आ गया हमारे पास। अब इसमें मुझे इसको बोल रहा हूँ मेंटीसा, इसको स्टोर करना है और मुझे इस एक्सपोनेंट को स्टोर करना है। एक्सपोनेंट को जब भी स्टोर करोगे टू, तो उसमें बायस वैल्यू को ऐड करेंगे, उससे जो वैल्यू आएगी वो एक्चुअल में स्टोर करेंगे, और मेंटीसा तो एज it is store कर देंगे। तो ये चाहे पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो, इसमें बायस वैल्यू ऐड करके जो आएगा ना वही बाइनरी आप एक्सपोनेंट वाले रीजन में स्टोर करोगे। लेकिन बायस वैल्यू एट याद मत करो, क्योंकि बायस वैल्यू निकालने का जो फॉर्मूला है वो थोड़ा डिफरेंट रहेगा, और इससे आप अंदाज़ा भी मत लगाना क्योंकि इसमें मैंने सिर्फ समझाने के लिए ये लिखा हुआ है। हमें जो स्टैंडर्ड फॉलो करना है वो I triple E seven fifty four एक स्टैंडर्ड है, उसके अकॉर्डिंग ही चलना है, वही आपको सिलेबस में उसी पर बेस्ड सवाल आने वाले हैं। तो I triple E seven five four format क्या है, वैसे तो आप नेट पे सर्च करना, ये फॉर्मेट का पूरा डॉक्यूमेंटेशन आपके सामने आ जाएगा, पर मैं आपको समझा ही देता हूँ, जब बात निकली है, वीडियो बना ही रहा हूँ तो समझा देता हूँ। तो देखिए क्या होता है, इसमें 32 बिट्स का फॉर्मेट बताया गया। इसमें क्या बोला गया है कि आपको फ्लोटिंग पॉइंट वैल्यू रखने के लिए 32 बिट्स चाहिए। इसलिए आप देखते हो सी लैंग्वेज में या कई सारी लैंग्वेज में फ्लोट वेरिएबल को 4 बाइट्स मिलते हैं, तो 4 बाइट्स मतलब 32 बिट्स। उस 32 बिट्स में पहली वाली बिट तो साइन बिट होती है हमेशा, 8 बिट्स होती हैं एक्सपोनेंट के लिए और 23 बिट्स होती हैं मेंटीसा के लिए, क्योंकि 23 प्लस 1 24, 24 प्लस 8 इज 32, तो ये 23 बचती हैं मेंटीसा के लिए। तो यहाँ पर बायस वैल्यू ऑलवेज क्या रहेगी, 127। आप कहोगे अरे 128 क्यों नहीं है? सी, यहाँ पर कुछ वैल्यूज रिजर्व रहती हैं, उनको अलग पर्पज से यूज करते हैं, इसलिए बायस वैल्यू इस तरीके से निकाली जाती है। अब बायस वैल्यू का फॉर्मूला बता देता हूँ। अगर मान लीजिए नंबर ऑफ बिट्स ई है, E is the number of bits, तो, तो फिर आपको ये एक्सपोनेंट वाले रीजन की नंबर ऑफ बिट्स अगर ई है तो बायस वैल्यू होगी 2 की power E minus one minus one. जैसे हमारे पास 8 है, एक्सपोनेंट रखने के लिए कितनी बिट्स है हमारे पास, 8 है, तो ई की वैल्यू 8 है, तो बायस वैल्यू कैसे निकाली जाएगी, 2 की पावर 8 माइनस 1 माइनस 1, तो 2 पावर 7 हो गया, which is 128 minus 1, it is 127। इस फॉर्मूले को याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बायस वैल्यू 127 हो गया। तो अब किसी भी नंबर को आप यहाँ पे अब इजीली रिप्रेजेंट कर सकते हो। अगर मान लीजिए 2 की पावर आ रही थी सपोज करो 12, तो हम जानते हैं कि 12 में आपको ऐड करना पड़ेगा 127। 127 ऐड कर दोगे तो ये हो जाएगा 139। अब 139 का जो बाइनरी है वो यहाँ लिखना है आपको, क्लियर है। अगर मान लीजिए 2 की पावर आ जाती है माइनस ट्वेंटी एट, तो आपको क्या करना है, इस माइनस ट्वेंटी एट में ऐड करना है 127, बायस वैल्यू ऐड करना है। बायस वैल्यू ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, 99 आ जाएगा। यस, 99 आ जाएगा। तो 99 का बाइनरी करोगे वो इस जगह पर स्टोर होगा, बस। अब मेंटीसा तो खैर सीधे सीधे आप स्टोर कर दोगे, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। बस हो गई आज की थ्योरी खत्म हो गई। अब मैं आपके लिए लेकर आया हूं कुछ सवाल। ये सवाल प्रीवियस ईयर्स में आ चुके हैं NIMCET में, तो आप इनको देखिए और इनका आंसर करिए। स्क्रीन को आप पॉज कर सकते हैं, पॉज करके पहले आप आंसर निकाल लीजिए, उसके बाद फिर मैं आपको इसका सोल्यूशन बताता हूं। चलिए देखते हैं क्या है सवाल। The maximum and minimum value represented in signed 16 bit twos complement representation are. तो पहली बात तो यहां पर, साइंड 16 बिट बोला है और इंटीजर के लिए बोला हुआ है, तो यहां पर टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन आपको बताना है। तो 16 बिट यानी 2 बाइट्स में आपको रिप्रेजेंट करना है। तो रेंज आपको मैं बता देता हूँ, जो टूस कॉम्प्लीमेंट होता है, टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन होता है, उसमें अगर एन बिट्स हैं हमारे पास तो रेंज होती है two power n minus one negative में से लेकर two power n minus one minus one positive में, ये, ये होती है रेंज। अब आप देख लो यहाँ पर एन कितना है, 16 है, तो minus two power sixteen minus one that is fifteen से लेकर टू की पावर फिफ्टीन माइनस वन। अब ये कितना होता है, टू पावर फिफ्टीन, तो थ्री टू सेवन सिक्स एट होता है, और टू पावर फिफ्टीन यानी थ्री टू सेवन सिक्स एट में से वन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो थ्री टू सेवन सिक्स सेवन होता है। तो इससे कौन सा आंसर आपका आ गया, ये लास्ट वाला हमारा आंसर आ चुका है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर है। क्लियर? एक और सवाल करते हैं, ये आया हुआ है NIMCET 2023 में, कोशिश करिए। आज जो पढ़ाया है ना सब उसी पर बेस्ड है सवाल। आपने अगर इसको अच्छे से कर लिया हर सवाल आपसे बन जाएगा इससे रिलेटेड, बस अच्छे से कर लेना इसको। तो सॉल्यूशन बताता हूं मैं अब इसका। पहले सवाल पढ़ते हैं। What is the potential problem of ones complement. आपको मैंने तीन बताए थे, sign magnitude, ones complement and two's complement. Ones complement में क्या दिक्कत थी, वैसे तो आपको वैसे ही मालूम है, ऑप्शन नहीं देखोगे तो भी बता सकते हो, पर फिर भी चलो ऑप्शन देख लेते हैं। Binary subtractions are not possible. फिर बी ऑप्शन है there are two different representation of zero. समझ तो गए होगे, आंसर तो बी है, है ना। आप चाहो तो आगे के भी पढ़ लो, लेकिन आंसर तो बी है, क्योंकि ये साइन मैग्नीट्यूड में भी प्रॉब्लम थी और वंस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन में भी प्रॉब्लम थी कि जीरो के दो रिप्रेजेंटेशंस हो रहे थे। फिर है तीसरा सवाल, इसको भी आप करिए, NIMCET 2022 में पूछा गया है, बहुत ईजी सवाल है, पढ़ते ही आप इसका आंसर दे सकते हो। तो क्या है इसका आंसर, आप चाहें तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे बता सकते हैं, तो मुझे पता चलेगा कितने लोगों ने इस सवाल को करा और आपका आंसर सही आया कि नहीं आया। The floating point representation is used to represent, floating point representation जो है वो किस चीज को रिप्रेजेंट करने, क्या इंटीजर को रिप्रेजेंट करता है फ्लोटिंग पॉइंट? अरे नहीं, पॉइंट वाले नंबर को। पॉइंट वाले नंबर्स को क्या बोला जाता है? रियल, रियल नंबर्स। तो इसलिए ये आंसर हो गया। क्लियर? चलिए अगला सवाल, फिर स्क्रीन को पॉज करके आप पहले इसको अच्छे से कर लीजिए ट्राई, उसके बाद फिर मैं आपको तरीका बताऊंगा कैसे सॉल्व करना है इसको। ये आ चुका है सवाल NIMCET 2019 में, तो अब इसको कैसे सॉल्व करेंगे समझिए। In a 8 bit representation of computer system the decimal number 47 has to be subtracted from 38। 38 में से 47 को सब्ट्रैक्ट करना है आपको, यही तो बोला है आपसे। क्या बोला है? 38 में से 47 को सब्ट्रैक्ट कर दो, जो कि आता है माइनस नाइन। फिर क्या बोल रहे हैं? The result in binary two's complement. तो टूस कॉम्प्लीमेंट में बता दो क्या रिजल्ट है। आप टू को टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन में ही तो आप नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए टूस कॉम्प्लीमेंट निकालते हो ना, आज ही पढ़ा ना। तो कैसे करते हैं इसका टूस कॉम्प्लीमेंट? पहले नाइन का बाइनरी करिए, नाइन का बाइनरी करिए, पर एट बिट रिप्रेजेंटेशन बोला है तो नाइन का बाइनरी आप पहले तो होता क्या है, नाइन का बाइनरी क्या होता है? तो नाइन का बाइनरी होता है वन जीरो जीरो वन, ये होता है नाइन का बाइनरी। लेकिन आपको रिप्रेजेंट करना है एट बिट्स में, तो ये तो चार ही बिट हो गई है, तो चार और बिट इसके पीछे लगा दीजिए, ये है नाइन का बाइनरी। ओह, ये माइनस नाइन का बाइनरी नहीं है, ये किसका बाइनरी है? ये नाइन का बाइनरी है। तो इसका क्या निकालना है? टूस कॉम्प्लीमेंट। टूस कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए इसका क्या निकालना पड़ेगा? पहले वंस कॉम्प्लीमेंट निकालना पड़ेगा। वंस कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा इसका वंस कॉम्प्लीमेंट। इसमें वन ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा one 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 zero one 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 one. Yes, तो यही तो हमारा आंसर होगा। क्या आंसर है? One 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 zero triple one. देखो कौन सा ऑप्शन दिखाई दे रहा है आपको, ट्रिपल वन लास्ट में एक ही में दिख रहा है आपको, पहला ही ऑप्शन है, यही आंसर है। अगला सवाल करिए, इन ऑर्डर टू, चलिए आप पढ़िए और वीडियो को पॉज करके और आंसर देने की कोशिश करिए। बता चुका हूं वैसे मैं आज पढ़ा चुका हूं, इसको बन जाना चाहिए एक बार में। 2018 में NIMCET में पूछा जा चुका है और सवाल रिपीट भी हो जाते हैं NIMCET के अंदर, ठीक है। ऐसा कुछ सवाल कंप्यूटर्स के रिपीट हुए हैं तो ध्यान रखिएगा, ये सवाल आए हुए तो आपको बनना ही चाहिए। चलिए आपने इसको ट्राई कर लिया होगा, अब मैं इसका सॉल्यूशन बताता हूं। लिखा हुआ है in order to store floating numbers in computer using the normalised representation. अभी यहाँ पे आपको नहीं बताया कि एक्सप्लिसिट है कि इम्प्लिसिट है, तो क्या मानेंगे? इम्प्लिसिट मानेंगे। तो using the normalised representation and, अच्छा नॉर्मलाइज्ड रिप्रेजेंटेशन में क्या होता है? बायस वैल्यू वाला कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। And 32 bit single precision, 32 bit single precision किस में है? I triple E seven five four में, उसमें 32 बिट रिप्रेजेंटेशन आपको बताया गया है। उसमें आपको मालूम है कि एक्सपोनेंट को रखने के लिए कितनी बिट्स होती हैं और फ्रैक्शन, फ्रैक्शन मतलब वही मेंटिसा, उसको रखने के लिए कितनी बिट्स होती हैं, याद है आपको? बिल्कुल सीधे सीधे याद होना चाहिए। वो है 823, बिल्कुल सही है। हालांकि देखो दो ऑप्शन तो मैं वैसे ही रिजेक्ट कर देता हूँ। कैसे रिजेक्ट कर देता हूँ? क्योंकि एक बिट साइन बिट होती है, तो 32 में से एक बिट तो यूज हो गई साइन बिट के लिए, तो बची 31 बिट्स। तो ये जो दोनों चीज़ें आप बता रहे हो इन दोनों का सम 31 आना चाहिए, इन दोनों का सम तो 32 है, तो ये तो आंसर हो ही नहीं सकता। और इसका सम कितना है? इसका सम तो 32 है, इसका सम, हाँ इसका सम 32 है तो ये भी नहीं हो सकता, और इसका सम 32 है तो ये भी नहीं हो सकता। तो आंसर बी या डी में से ही हो सकता था। अब एक्सपोनेंट कभी भी ज़्यादा तो होता नहीं है मेंटिसा से, तो आप वैसे भी इस पर लगा सकते थे, लेकिन ये तो हमने पढ़ा है तो याद भी होना चाहिए। चलिए अगला सवाल कर लेते हैं। In I triple E single precision floating point, वही जो अभी बात, बात कर रहे थे हम, आ, उसके अंदर आपको बताना है इसमें ऑप्शन क्या है। मैं एक मिनट, एक ऑप्शन कम लिखा है शायद मैंने। चलिए मैंने एक और ऑप्शन लिख दिया। अब ये, ये एक्चुअल सवाल है जो आ चुका है, 2019 में आया था ये, ठीक है, NIMCET 2019 में आया था, NIMCET 2019। अब इस सवाल को आप करिए ज़रा, और फिर वैसे मैं सब पढ़ा चुका हूँ, ये भी बनना चाहिए आपसे, 100% बनना चाहिए। अगर बन रहा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिए आप मेरे को। चलिए अब मैं बताता हूँ इसका आंसर क्या है। इसमें क्या बोला गया है, in I triple E single precision floating point representation, वो 754 नहीं भी लिखे ना आप समझो उसी की बात हो रही है क्योंकि ये उसी से रिलेटेड है। Exponent is represented in, represent in, obviously 8 bit में रिप्रेजेंट हो रहा है, लेकिन साइन मैग्नीट्यूड में रिप्रेजेंट हो रहा है, नहीं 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 नहीं, उसमें तो बायस वैल्यू के साथ रिप्रेजेंट हो रहा है ना। तो बी ऑप्शन क्या बोल रहा है, टूस कॉम्प्लीमेंट से, नहीं टूस कॉम्प्लीमेंट से भी रिप्रेजेंट नहीं होता, उसमें बायस वैल्यू ऐड करके रिप्रेजेंट होता है। तो biased exponent representation with a bias value 127, आखिरी ऑप्शन में 128, तो 127 है कि 128 है, 127 है वैसे तो आपको मालूम है। बाकी मैंने इसका फॉर्मूला बताया हुआ है, क्या फॉर्मूला बताया हुआ है, 2 की पावर एन माइनस वन और फिर जो रिजल्ट है उसमें भी माइनस वन करना है। तो 2 पावर एन माइनस वन यानी 2 पावर एट माइनस वन यानी 2 पावर सेवन, 2 पावर सेवन is 128 और फिर माइनस वन करेंगे तो 127, इसलिए इसका आंसर सी आएगा। क्लियर है, सी इसका आंसर है। ठीक, चलिए एक सवाल और, आखिरी सवाल है, जल्दी से इसको भी कर दीजिए और फिर मैं बताता हूँ इसका आंसर क्या है। मुझे लगता है कि ये टॉपिक ऐसा है कि इसमें तो अच्छे मार्क्स आपके आ ही जाएंगे, है ना। अच्छे से मेहनत कर लीजिए, बहुत इजी टॉपिक है, सिंपल है, सारे सवाल बन जाना चाहिए। With 4 bit two's complement arithmetic which of the following additions will result in an overflow. देखो सिंपल सी बात है, ओवरफ्लो और अंडरफ्लो क्या होता है। आपके पास लिमिटेड जगह, लिमिटेड जगह है तो अगर दो नंबर को ऐड कर देंगे तो कई बार ऐसा होता है कि जो कैरी आता है ना उसको रखने की जगह ही नहीं बचती है, ठीक है। तो अगर दो नंबर्स को ऐड करके नंबर ऑफ बिट्स बढ़ जा रही हैं तो वो ओवरफ्लो हो रहा है, तो फिर अंडरफ्लो क्या है? सो बेसिकली दो पॉजिटिव नंबर को ऐड करोगे ना और उसमें अगर ओवरफ्लो हो रहा है तो उसको ओवरफ्लो बोलो, और नेगेटिव नंबर्स को ऐड करने से जो ओवरफ्लो हो रहा है उसको अंडरफ्लो बोलो। तो बहुत सिंपल है। जैसे, जैसे क्या है, 4 बिट का टूस कॉम्प्लीमेंट रिप्रेजेंटेशन है, तो 4 बिट है तो ये पहली बिट 4 बिट लिखे ना, तो पहली बिट 1 होने का मतलब नंबर नेगेटिव है, ये टूस कॉम्प्लीमेंट में रिप्रेजेंट किया जा रहा है। टूस कॉम्प्लीमेंट में किसी भी, देखो नेगेटिव नंबर को रिप्रेजेंट करोगे अगर टूस कॉम्प्लीमेंट से तो पहली बिट 1 ही होगी और ये 1 यही दर्शा रहा है, तो ये नेगेटिव नंबर है, ये नेगेटिव नंबर है, दोनों को ऐड करूंगा तो 4 बिट में नहीं बनेगा, लेकिन वो अंडरफ्लो कहलाएगा, ओवरफ्लो नहीं कहलाएगा। ये 5 बिट में लिखा हुआ है, 5 बिट में लिखा हुआ है 0 1 1 1 0 और फिर, अ, 0 1 1 0, ठीक है। अब ये एक्चुअल में पॉजिटिव नंबर है, ये फाइव बिट का पॉजिटिव नंबर है, ये फोर बिट का पॉजिटिव नंबर है। इन दोनों नंबर्स को जब मैं ऐड कर रहा हूँ तो ये ज़ीरो और फिर वन आ गया, तो ये वन एंड फिर ये वन ज़ीरो, ये ऐसा आ गया। अब ये वाला जो वन है इसको स्टोर करने की जगह ही नहीं है क्योंकि हमारे पास चार ही बिट है, तो इसके कारण ये ओवरफ्लो हो रहा है। तो यस, हमारा आंसर ये बी होना चाहिए। बाकी सब केसेस में ओवरफ्लो नहीं हो रहा है, आप चाहें तो करके देख सकते हैं। ये दो पॉजिटिव नंबर्स थे इसलिए इसमें ओवरफ्लो हो रहा है, इसमें नहीं हो रहा है, इसमें नहीं हो रहा है। क्लियर है? क्योंकि ये तो एक जैसे नहीं, ये थोड़ा अलग है, पर ठीक है, ये ये नेगेटिव नंबर है, ये पॉजिटिव नंबर है, तो इन दोनों को ऐड करने से ओवरफ्लो नहीं होगा। तो हमारा आंसर हो चुका है बी। तो बस इस तरीके से आपको करना है। I hope आप इस सीरीज़ को बहुत अच्छे से कर रहे होगे। दिन कम बचे हैं आपके एग्जाम के लिए, और ये वीडियो तो शायद बाद में भी लोग देखते रहेंगे, अगले साल के एग्जाम की तैयारी के लिए भी, उसके अगले साल के एग्जाम की तैयारी के लिए भी, तो ये वीडियोस तो अवेलेबल रहेंगे। पर जो लोग अभी एग्जाम देना चाह रहे हैं उन लोगों से मैं ये कहूँगा कि आप जब तक एग्जाम नहीं हो रहा ना, हार नहीं मानना। हर दिन आप कुछ मार्क्स इंक्रीज करने के लिए पढ़ाई कर सकते हो और प्रैक्टिस करो, खूब प्रैक्टिस करो, मॉक पेपर्स दो, ज़रूरत पड़े तो टीचर से गाइडेंस लो, पर्सनली बात करो, लेकिन आखिरी दिन तक, जिस दिन एग्जाम है तब तक आपको हार नहीं माननी है, चाहे कुछ भी हो जाए। आपका स्कोर कम आता है, क्या पता पेपर ही टफ था, सबका स्कोर कम हो गया क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है, इसलिए कम स्कोर पे भी अच्छी रैंक आ सकती है। तो आप आखिरी तक उम्मीद मत छोड़ना, आप पूरी मेहनत करो जितने दिन बचे हैं। और जो लोग अगले साल के NIMCET की तैयारी कर रहे हैं उनको मैं सलाह दूंगा कि आप कोचिंग ज़रूर ज्वाइन करो, कोचिंग ज्वाइन करके ही करना। मैं NIMCET की कोचिंग नहीं पढ़ाता हूँ और मैं रिकमेंड करता हूँ शरद सर के यहाँ आप पढ़ सकते हो, impetus gurukul. तो आप उनसे एक बार कम्युनिकेशन करो, आ, उनकी साइट पे जाओ impetus gurukul पे, या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आप चेक कर लेना एक बार। तो उनसे आप बात करो, वो आपको गाइड करेंगे, वो आपको बताएंगे कि ठीक है आपको फुल कोर्स करना है या आपको हो सकता है केवल टेस्ट सीरीज़ करनी है, वो जो भी ऑप्शंस हैं वो सारे ऑप्शंस बताएंगे, कैसे तैयारी करनी है वो भी बताएंगे। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप ज्वाइन कर रहे हो इसलिए वो आपको बताएंगे, आप नहीं भी ज्वाइन कर रहे हो और आपको कुछ गाइडेंस की ज़रूरत है तो वो डेफिनेटली आपको बताएंगे। तो आप उनसे बात कर सकते हैं इस विषय पे। इसके अलावा आप भी मेरे से भी बात कर सकते हैं topmate dot I O slash MySirG पर, जहाँ पर आपको कोई भी दिक्कत जा रही है तो आप पूछ सकते हैं मेरे से। इसके अलावा ये भी मैं आपको बता दूं, पिछले वीडियो में मैंने ये चीज़ डिटेल में बताई थी, आज फिर दोहरा के कह रहा हूँ कि जिस दिन एग्जाम हो जाए ना, रिजल्ट का वेट मत करना, फर्स्ट सेमेस्टर की तैयारी शुरू कर देना।
कंप्यूटर प्रोग्रामिंग करना है, क्योंकि वहाँ आपके पास समय कम है और वहाँ पे अगर आपने गलती करी, आपके फर्स्ट सेमेस्टर में अगर मार्क्स कम हो गए, एग्रीगेट बिगड़ गया, तो वो आपको बहुत भारी पड़ सकता है। इसीलिए ध्यान रखिएगा कि आप जिस दिन NIMCET का एग्ज़ाम होगा उसी दिन से आप पढ़ाई स्टार्ट कर दीजिए, कोई ब्रेक लेने की ज़रूरत नहीं है। ब्रेक अपने आप रेगुलर रूटीन में भी चलता रहेगा। आप कंप्यूटर्स को पढ़ना चालू करें, फर्स्ट सेमेस्टर की तैयारी करें, जिससे कि आप वहाँ एग्रीगेट भी अच्छा ला सकें। और C, C plus plus, D S A ये चीज़ आप कंप्लीट कर लीजिए अगले छः महीने में, यानी जिस दिन NIMCET का एग्जाम हो उस दिन से स्टार्ट करते हुए छः महीने के अंदर इसको कंप्लीट करिए। कम से कम 600-700 प्रैक्टिस प्रॉब्लम प्रोग्रामिंग के करना है आपको, ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर में कंप्लीट हो जाना चाहिए। उसके बाद आप वेब डेवलपमेंट और मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट की तरफ आगे बढ़ो। इतना मिनिमम आपको पढ़ना है। कैंपस प्लेसमेंट के लिए और भी कई स्किल्स की ज़रूरत पड़ती है, but this is foundation, this is compulsory. अगर ये नहीं आती तो इसके आगे की चीज़ तो बनेगी ही नहीं, तो पहले आपको ये करना ज़रूरी है। इसके लिए भी आपको कोई गाइडेंस चाहिए तो आप मेरी वेबसाइट पे आ सकते हैं, premium dot MySirg dot com. वहाँ पे आपको ढेर सारे कोर्सेज मिलते हैं और जो मैं आपको गाइड कर रहा हूँ वो भी मिलता है। हर संडे को मैं यूट्यूब पे लाइव भी लेता हूँ MySirg डॉट कॉम पे, तो वहाँ पर भी आप लाइव में मेरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं। जो भी आपके सवाल हैं करियर से रिलेटेड वो आप मेरे से पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये सीरीज़ आपको पसंद आ रही होगी। लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने सुझाव दीजिए। अगर इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले तो सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, अपने दोस्तों के बीच में भी इस वीडियो को शेयर कर दो। आज के लिए इतना ही। Thank you, good bye.